प्रोटीन वाला है प्रोटीन इसमें ज्यादा है विटेमिन ए ज्यादा है वो पढ़ाई का नाम है MBBS और MD या MS अपने पूरी पढ़ाई आए है मानु में न, MBBS, MBMS की पढ़ाई परदेश से आई है, परदेश में भी यूरोप से आई है, यूरोप में जो लोग होंगे, मैंने आप से कहा उनके पास को मास और अंडे के अलावा कुछ है नहीं साने के लिए, बात समझ्याती है, तो उनकी जो पुस्तके हैं, जुनका वो अ यूरोप में डाल होती नहीं, डाल में जादा होते नहीं, तो उन डॉक्टरों को पढ़ाई जाने वाली पुस्तकों में, जो लिखा जाता है, वो ये, कि अगर में ये लिखना शुरू करें भजी पला खाओ, तो उनकी डाल खाओ, उनकी डाल खाओ, उसमें प्रोटीन बह अंडा खाओ, मास खाओ, मचली खाओ, क्योंकि यही वहाँ पर मिलता है, मचली बरपूर मिलती है, क्योंकि समुद्र काफी है, अंडा बहुत मिलता है, क्योंकि मुर्गियां बहुत है, ठंडे प्रदेश में मुर्गी का पालन लक्षे से हो सकता है, और मास बहुत है, क्यो वो हमारे विद्यार्थियों को पढ़ा रहे हैं तो उसमें भी यही पढ़ रहे हैं उस्चिकुटसा को हमने हमारे देश की जरूरत के हिसाब से बदल नहीं किया बने उन पुस्तकों में बदल होना चाहिए और उसमें ये लिखा होना चाहिए ये भारत में अंडे की जरूरत नहीं है क्योंकि अंडे का विकल्फ हमारे पास बहुत कुछ है हमारे पास तो अंडे का विकल्फ बहुत कुछ है तो हमको इसकी जरूरत नहीं है तो पुस्तक में हमें पदल करने की जरूरत थी वो हमने किया नहीं है तो ऐसे ही वो चल रहा है तो इसलिए जो डॉक्तर इस विशह को पुस्तकर के आधार पर पढ़कर निकलते हैं वो अपने मरीजों को बोलते रहते हैं अंदा खाओ कभी-कभी तो कह देंगे मास खाओ गाय का मास खाओ दूकर का मास खाओ एसा वो बोलते हैं येकिन हमारे देश की एक चुकिता पदिती है उसका नाम है आयरवेड आयरवेड की पढ़ाई पढ़कर जो डॉक्तर निकलते हैं वो कभी नहीं कहते हैं के अंदा खाओ क्योंकि अंदे से जो मिलता है उससे ज़्यादा हमारे पास दूसरी चीजों से मिलने के लिए बहुत कुछ है अंदे में प्रोटीन है तो प्रोटीन तो सबसे ज़्यादा उड़िद की डाल में होता है अंदे से भी जास्ते चले की डाल, उड़िद की डाल, मूं की डाल, अरेर की डाल, मसूर की डाल, मोट की डाल इनमें अंडे से भी जास्ती प्रोकिये अंडे में बिटेमिन ये है लेकिन अंडे से जास्ती बिटेमिन दूद में है दूद से जास्ती दही में है दही से जास्ती ताक में है ताक से जास्ती मक्षन में है और सबसे जास्ती बिटेमिन तूप में है तो हवारे भास तो तूप है खाने के लिए, तो भिटेमिने की पूर्ती हो गई तूप से, मक्कन से, पाक से, दही से, दूद से, प्रोटीन की पूर्ती हो गई दान से, और इंडे में क्या है, इसके अलावा कुछ नहीं है, तो अगर कोई आपको बोलता है कि भाई आप दूद पी लेंगे या तूप खाएंगे और प्रोटीन की कमी है तो दान खाएंगे